हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक और नए मेडिसिन रिव्यू के इस वीडियो में। दोस्तों, आज हम जानेंगे esgipyrin tablet के बारे में। वीडियो में मैं आपको इसके यूज़, बेनिफिट्स, डोज तथा साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करें जिससे कि आपको सही और पूरी जानकारी इस टैबलेट के बारे में मिल सके। क्योंकि दोस्तों, दवाइयों से रिलेटेड आधी अधूरी जानकारी नुकसानदायक हो सकती है। और आप अगर हमारे चैनल पर नए व्यूअर हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल कर लें, जिससे कि इन फ्यूचर आने वाले दवाइयों से संबंधित सभी वीडियो आपको मिलते रहें। दोस्तों, esgipyrin tablet एक एलोपैथिक दवा है जिसका मेनली यूज़ बुखार, बदन दर्द तथा मांसपेशियों के दर्द के लिए किया जाता है। इसके अलावा और भी कई सारे यूजेज इस टैबलेट के हैं जो मैं आगे आपको बताता हूँ। उससे पहले जानते हैं इसकी कुछ बेसिक डिटेल। दोस्तों, आप देख रहे हैं ये मेरे पास एक स्ट्रिप्स है जिसके अंदर 15 टैबलेट्स, 15 टैबलेट का एक स्ट्रिप है और इसकी एमआरपी लगभग एक सौ छः रुपये यहाँ पर दिया हुआ है। आप देख सकते हैं इन 15 टैबलेट की जो एमआरपी है दोस्तों एक सौ छः रुपये रहती है। एक सौ छः रुपये में आप इजीली आपके एरिया में किसी भी फार्मेसी स्टोर से इसको परचेज़ कर सकते हैं। और दोस्तों, इस टैबलेट को Abbott health care private limited द्वारा मार्केट किया जाता है। तो दोस्तों, ये इसकी कुछ बेसिक डिटेल हो गई। बात करते हैं इसके कुछ कंपोजिशन के बारे में, तो आप यहाँ देख सकते हैं इसमें Diclofenac सोडियम 50 एम जी की मात्रा में दिया है। इसके साथ साथ दोस्तों इसमें Paracetamol 325 एम जी यानी कि 325 एम जी की मात्रा में मिलाया गया है। तो इस तरह से इन दोनों दवाइयों को ऐड करने के बाद इस टैबलेट को बनाया गया है। अब दोस्तों जानते हैं इसके कुछ अदर यूजेस के बारे में। तो दोस्तों, जैसे कि जोड़ों में दर्द के लिए, वेल्डिंग करने वाले व्यक्ति की आंखों में लगी चमक तथा होने वाले दर्द के लिए इसका यूज़ किया जाता है। जोड़ों में दर्द के लिए इसका यूज़ किया जाता है, चाहे वह आपके किसी भी तरह का दर्द हो, चाहे कंधे कंधों का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, हाथ पैरों में कहीं भी दर्द हो, जकड़न जैसी शिकायत लग रही हो, तब तब आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें अगर इस टैबलेट के कुछ और यूजेस के बारे में और क्या-क्या इस टैबलेट के यूजेस रहते हैं, तो दोस्तों जैसे कि जोड़ों में दर्द, जैसे कि किसी को कंधे के दर्द, घुटनों में दर्द या फिर कमर तथा कूल्हे का दर्द है, तब ऐसी कंडीशन में भी ज़्यादातर डॉक्टर्स इस टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं। और दोस्तों, इसके साथ ही यदि कोई व्यक्ति है जो कि वेल्डिंग का कार्य करता हो, व्यक्ति की आंखों में चमक लग गई हो और चमक के साथ साथ आंखों में दर्द हो रहा हो, आंखों में होने वाली जलन के लिए, तो ऐसी कंडीशन में भी ये टैबलेट यूज़ की जाती है। या फिर किसी को बहुत ज़्यादा हाथ पैरों में दर्द हो, कोई हार्डवर्क किया हो जिसकी वजह से हाथ पैरों में असहनीय दर्द हो रहा है, तब भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। या फिर किसी को कंधे, कमर तथा पीठ में दर्द हो रहा हो और बहुत तेज़ दर्द हो रहा हो, तब भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है।
इसके अलावा दोस्तों, यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे रनिंग की वजह से पैरों में अधिक दर्द हो रहा हो, पैरों में जो मांसपेशियां हैं उनमें खिंचाव बन गया हो और उसी की वजह से उनमें काफ़ी दर्द हो रहा हो, तब भी ये काफ़ी भरोसेमंद दवा रहती है और ज़्यादातर डॉक्टर्स इसे एडवाइस करते हैं। इसके साथ साथ किसी को सीने में दर्द हो या फिर उसे पिंडलियों में दर्द हो, तब उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी को चोट लगी हो या फोड़ा या फुंसी हुई हो और अधिक दर्द हो रहा हो, तब उसमें भी इसे यूज़ किया जाता है। और दोस्तों, आपको बता दूं, ये एक बेस्ट पेन किलर मेडिसिन है, तो इसलिए इसका ज़्यादातर जो पेन होता है, पेन वाली जगह होती है, तब ऐसी कंडीशन में दर्द को ठीक करने के लिए, दर्द में आराम के लिए इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और दोस्तों, हमेशा की तरह आपको बता देता हूं कि शेड्यूल एच प्रेस्क्रिप्शन ड्रग होने की वजह से इस तरह की किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर कर लें। कंसल्ट करने के बाद ही किसी भी तरह की मेडिसिन का यूज़ करें, ये आपकी और आपकी बॉडी के लिए सेफ़ रहेगा। दोस्तों, आगे जानते हैं इसको कैसे लेना है या फिर कह सकते हैं क्या इसकी ज़्यादातर जो डॉक्टर्स बताते हैं क्या इसकी डोज रहती है। यदि आपको शरीर के किसी भी हिस्से में ज़्यादा दर्द है तभी इसे यूज़ करें, या आपको बुखार हो या बुखार के साथ साथ हाथ पैरों में दर्द ज़्यादा हो, तब इसे आप अपने डॉक्टर की सलाह के बाद सुबह शाम एक एक टैबलेट खाना खाने के बाद ले सकते हैं। और दोस्तों, सात साल तक के बच्चों के लिए आधी आधी टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद दे सकते हो। और दोस्तों, यदि आपकी कोई समस्या है, कोई आपको प्रॉब्लम है, तब आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। हो सकता है आपको रिप्लाई करने में मुझे देरी हो जाए, बट आपका रिप्लाई मैं ज़रूर ही करता हूँ। चलिए दोस्तों, आप जानते हैं वीडियो में आगे टैबलेट के कुछ बेनिफिट्स की क्या क्या इसके बेनिफिट्स रहते हैं। दोस्तों, अगर किसी को हमेशा शरीर में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, तो अगर वो इसका यूज़ करेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। या फिर किसी को सिर्फ घुटनों में स्पेशली दर्द होता है, सिर्फ घुटनों में ही दर्द होता है, उसमें भी इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहता है। और अगर किसी को कंधों, कमर तथा पीठ में दर्द होता है, तब वे लोग इसका यूज़ करें, ये काफ़ी फ़ायदा करती है। और यदि किसी को वेल्डिंग करते समय आँख में लाइट लग गई हो, मतलब आँख में वेल्डिंग की चमक लग गई हो, जिस कारण से आँख में लालामी तथा सूजन आ गई हो, तब भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद दवा है। या फिर चोट, फोड़ा फुंसी में दर्द हो, तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर किसी को बुखार तथा बदन दर्द, तो उसमें भी ये अच्छा काम करता है। ऑल ओवर दोस्तों अगर कहें तो ये बुखार तथा किसी भी तरह के दर्द के लिए काफ़ी अच्छी और फ़ायदेमंद दवा है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं वीडियो में आगे इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट की। अगर किसी को होते हैं तो वो क्या हो सकते हैं। शरीर में चकत्ते पड़ना या शरीर में अधिक खुजली होना, नोजिया या वॉमिटिंग लगना, सीने में जलन होना, दस्त लग जाना, इनमें से यदि कोई भी प्रॉब्लम आपको होती है तो आपको समझ लेना चाहिए कि कि ये टैबलेट आपको सूट नहीं कर रहा है, तब आपको ऐसी कंडीशन में इस टैबलेट का यूज़ रोक देना है। रोकने के बाद अपने नियरेस्ट डॉक्टर से मिलना है, डॉक्टर से मिलकर प्रॉपर ट्रीटमेंट लें। उम्मीद है दोस्तों आज का ये esgipyrin tablet का वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो उसे एक लाइक ज़रूर से कर दें। साथ ही चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। मिलते हैं आपसे हमारी अगली वीडियो में इसी तरह की नई मेडिसिन की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, धन्यवाद।